हेलो बच्चों, कैसे हाल चाल है बच्चों? तो बेटा पंगोट विलेज ऑफ नैनीताल है ना, नैनीताल ज़िले में ये पंगोट विलेज है। और पंगोट विलेज में बेटा मैं बैठा हुआ हूँ अपने कॉटेज में, और मैंने सोचा आपको पढ़ाई का कुछ अच्छे वीडियो बना दिए जाएं। आप लोकेशन यहाँ पर देख रहे होंगे, हर तरफ आपको बादल बादल धुआं धुआं दिखाई दे रहा होगा। बहुत अच्छी लोकेशन बेटा यहाँ से आती है। और बेटा मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ अपने, ठीक है, कॉटेज में, और यहाँ कॉटेज में बैठ करके बेटा मैं आपको वीडियो पढ़ा रहा हूँ। मैंने सोचा आपको कुछ पढ़ाई के वीडियो बना दिए जाएं। इससे पहले ही मैंने बेटा कुछ पढ़ाई के वीडियो अपलोड किए थे। तो पढ़ाई के वीडियो ये देखिए, लक्ष्मी जी जा रही हैं और ये भी आराम से एंजॉय कर रही हैं कॉटेज में, और बच्चे भी एंजॉय कर रहे हैं कॉटेज में अभी। तो बच्चों ये हमारा यहाँ पर पंगोट विलेज है। आप यहाँ पर लोकेशन देखिए, बहुत ही शानदार बच्चों लोकेशन है, हर तरफ से बहुत अच्छा दिख रहा है देखने में। और यहाँ बेटा बैठ करके हम लोग कुछ आज पढ़ाई की बातें कर लेते हैं। तो देखो बेटा, पिछले वीडियो में मैंने आपको थ्री क्रॉस थ्री का जो matrix होता है उसका आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर निकालना सिखा दिया था, है ना। थ्री क्रॉस थ्री का जो matrix होता है, थ्री क्रॉस थ्री का जो matrix होता है, इसका मैंने आपको आइगन वैल्यू, ठीक है, एंड आइगन वेक्टर बेटा निकालना बता दिया था, ठीक है। तो आज थोड़ा बेटा हम लोग उसके कुछ और अच्छे क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेते हैं, है ना। उसके एक दो अच्छे एग्जाम्पल हम लोग आज और करते हैं। पिछले वीडियो मैंने आपको अच्छा एग्जाम्पल बताया था कि थ्री क्रॉस थ्री में आइगन वैल्यू आइगन वेक्टर कैसे निकालते हैं। देखो बच्चों, जैसे कि मान लीजिए हमारे पास एक matrix ए है थ्री क्रॉस थ्री का, एक matrix A three cross three का मेरे पास है मान लीजिए, और मान लीजिए matrix अपने पास ये है, ठीक है, ज़ीरो और वन ज़ीरो, फिर हो जाएगा बच्चों क्या, ज़ीरो ज़ीरो वन, मान लीजिए ऐसा matrix है, और वन माइनस थ्री और थ्री, ये मेरे पास बच्चों एक matrix है। इसका हमको आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर चाहिए, थ्री क्रॉस थ्री का matrix है। देखो क्या कॉन्सेप्ट होता है। सबसे पहले हम ए माइनस लैम्डा आई का डिटर्मिनेंट जीरो करते हैं, मैंने बताया था आपको। लैम्डा आई निकालना पड़ेगा, लैम्डा इंटू आई, आई का मतलब identity matrix one zero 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 one zero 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 one, तो क्या हो जाएगा lambda zero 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 lambda zero और जीरो जीरो लैम्डा, ये हो गया। अच्छा, अब ए माइनस लैम्डा आई का डिटर्मिनेंट, तो इसमें से इसको माइनस करना होगा, है ना, डिटर्मिनेंट निकालना, तो क्या हो जाएगा देखो माइनस लैम्डा हो जाएगा, ठीक है, माइनस लैम्डा हो जाएगा। अच्छा, फिर देखो वन हो जाएगा, इसमें से इसको माइनस करना, इसमें से इसको माइनस करना जीरो हो जाएगा, फिर इसमें से इसको माइनस करना जीरो ही रहेगा, ठीक है, और फिर हो जाएगा माइनस लैम्डा, फिर हो जाएगा वन, और फिर हो जाएगा वन माइनस थ्री, और थ्री माइनस लैम्डा का डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो हो जाएगा बच्चों, ठीक है भाई, कोई टेंशन तो नहीं तो है, सब बात क्लियर है। देखो अब बच्चों इसमें हम लोग क्या करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे, डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड करेंगे। जैसे एक्सपेंड करते हैं डिटर्मिनेंट को हम लोग उसी मेथड से अपना एक्सपेंड करेंगे। तो क्या होगा देखो, एक्सपेंड करोगे जब इसको तो आपको देखो इस टाइप की इक्वेशन एक मिल जाएगी, लैम्डा की पावर थ्री माइनस, ठीक है, थ्री लैम्डा स्क्वायर और प्लस का थ्री लैम्डा माइनस वन बराबर जीरो। इसको एक्सपेंड करके जीरो कर देंगे ना, समझ गए होंगे आप, है ना। एक्सपेंड करना जानते हैं डिटर्मिनेंट को हम लोग, पहले फर्स्ट इस, इस एलिमेंट को करते हैं, मैंने बताया था आपको, इतना समझते हैं आप, ठीक है। तो इससे आपको क्या मिलेगा बच्चों कि ये एक अपनी इक्वेशन मिल जाएगी, है ना, ये बच्चों अपनी एक इक्वेशन मिल जाएगी। अच्छा अब देखो क्या होगा, हम लोग क्या करेंगे बच्चों, एक देखो बड़ा मोटा मच्छर यहाँ पर घूम रहा है, दिख रहा है आपको, देखो ये रहा मच्छर, इसको भगाना पड़ेगा। उठ उठ हट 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 हट, ये काट लेगा, डेंगू बेवकूफ़ हो सकता है ये, तो टेंशन हो जाएगी। <laughs> गिर गया, भाग गया, ठीक है। अच्छा अब देखो बच्चों यहाँ पर फिर वही है कि इसके फैक्टर करेंगे, क्यूबिक इक्वेशन को सॉल्व करना, तो इसके फैक्टर माइनस वन और वन हो जाएंगे। अब जैसे इसमें अगर मैं लैम्डा इक्वल टू वन रखूंगा तो ये जीरो हो जाएगा, तो इसका मतलब ये हुआ कि लैम्डा माइनस वन इसका एक फैक्टर हो गया, ठीक। अब आप क्या करेंगे, देखो लैम्डा माइनस वन से इसको डिवाइड कर देंगे पूरी इक्वेशन को, lambda cube minus three lambda square plus three lambda minus one, ठीक है। तो डिवाइड कैसे करते हैं, फर्स्ट टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करेंगे तो लैम्डा स्क्वायर आएगा, इससे इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो lambda cube minus lambda square आएगा, माइनस प्लस क्या बचेगा देखो, माइनस का टू लैम्डा स्क्वायर, यहाँ से इसको थ्री लैम्डा माइनस वन नीचे ले लिया। अब इसको इससे डिवाइड करोगे तो माइनस का टू लैम्डा फिर आएगा, इससे इसको मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का टू लैम्डा स्क्वायर प्लस का टू लैम्डा हो जाएगा, फिर माइनस करना है तो ये प्लस और माइनस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा लैम्डा माइनस वन, फिर फर्स्ट टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड किया तो फिर वन आया, फिर वन से मल्टीप्लाई किया तो फाइनली ये जीरो आ जाएगा। तो मतलब देखो इसके जो फैक्टर आए वो एक तो लैम्डा माइनस वन आया, दूसरा फैक्टर देखो बच्चों इसका ये आया lambda square minus two lambda plus one equal to zero आ गया। बात समझ रहे हैं? अच्छा अब देखो इसको भी हम लैम्डा माइनस वन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, तो फाइनली ये लैम्डा माइनस वन का होल क्यूब बराबर जीरो आ गया। तो देखो लैम्डा की वैल्यू यहाँ से क्या आई, वन वन वन, तीन वैल्यू आई, तीनों सेम आई। बात समझे भाई? जैसे कि मान लो आपसे कहा जाए x cube equal to zero से एक्स क्या आएगा, तो आप एक्स की वैल्यू जीरो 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 लिखोगे, क्योंकि ये क्यूबिक इक्वेशन है और क्यूबिक इक्वेशन के तीन रूट्स आएंगे और तीनों ही बराबर हैं यहाँ पर। ये बात इंटरेस्टिंग है, समझिए यहाँ पर ध्यान से, है ना, क्योंकि क्यूबिक है तो तीन वैल्यूज लिखनी पड़ेंगी। अगर x square equal to zero होता और एक्स की वैल्यू पूछी जाती तो जीरो जीरो हो जाता, ठीक है। तो लैम्डा की बच्चों यहाँ पर थ्री वैल्यूज आई हैं, वन वन वन, है ना। लैम्डा की वैल्यूज कितनी आई बोलो, वन वन वन, तीन वैल्यूज लैम्डा की यहाँ पर आई है। वैसे तो सारे वीडियो बेटा मैं बोर्ड के आगे बनाता हूँ, लेकिन यहाँ मजबूरी है, बोर्ड मेरे पास नहीं है, तो मैंने कहा थोड़ा घूमने आए हैं, थोड़ा आपको पिकनिक स्पॉट पर पढ़ा भी दिया जाए, कोई टेंशन नहीं है बच्चों।
अच्छा, लैम्डा की वैल्यू वन आ गई, तो ये हमारा आइगन वैल्यू आ गया वन वन वन। अब देखो तीनों वैल्यू सेम है, तो अब हम क्या करेंगे, लैम्डा इक्वल टू वन के लिए, अब हम क्या करेंगे, लैम्डा इक्वल टू वन के लिए अपना आइगन वेक्टर निकालेंगे, क्योंकि जब तीनों वैल्यू सेम है तो तीनों के लिए अलग अलग आइगन वेक्टर तो निकाला नहीं जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, लैम्डा इक्वल टू वन के लिए बच्चों आइगन वेक्टर यहाँ पर निकालेंगे। तो कैसे निकालते हैं आइगन वेक्टर आपको मालूम है, A minus lambda x, sorry A minus lambda I और इंटू एक्स बराबर जीरो, जीरो का मतलब जीरो वेक्टर है ना, A minus lambda I into x बराबर जीरो, यही हम लोग करते हैं। बोलो A minus lambda I into x बराबर जीरो, यही हम लोग करते हैं बेटा आइगन वेक्टर निकालने के लिए, इतना आपको मालूम है। अच्छा, अब देखो क्या होगा, लैम्डा की वैल्यू यहाँ पर चूंकि वन है तो लैम्डा की वैल्यू वन रख देंगे तो क्या आएगा, A minus I into x बराबर जीरो हो जाएगा। एक्स का मतलब ये क्या, एक्स वन एक्स टू और एक्स थ्री, और जीरो का मतलब देखो ये zero vector zero zero zero, बस समझे ऐसे। अच्छा, अब देखो यहाँ पर क्या हुआ, ए में से आई माइनस करो, है ना, ए हमको मालूम है अपना, देखो ये वाला मैट्रिक्स ए था और आई देखो ये है, तो ए में से आई को माइनस करो, ये आई होता है, ठीक है ना, ये वाला, ये वाला मैट्रिक्स क्या है बोलो, ए है, और ये अपना आई होता है, तो ए में से आई को माइनस कर दो, तो ए में से आई को माइनस करेंगे देखो हमको यहाँ पर ये मिलेगा minus one one zero zero minus one one, ठीक है, वन माइनस थ्री टू, और एक्स का मतलब क्या हो गया, x one x two x three, और जीरो का मतलब क्या हो गया, जीरो जीरो जीरो, बात समझे। अब फिर वही है, इसको इससे मल्टीप्लाई करना, तो क्या होगा, minus x one plus x two plus zero into x three और इक्वल टू जीरो कर दो, क्योंकि ये क्या है थ्री क्रॉस थ्री है और ये थ्री क्रॉस वन है, तो ये थ्री थ्री निकल जाएगा, तो थ्री क्रॉस वन का एक हमको मैट्रिक्स मिलेगा। थ्री क्रॉस वन का मतलब क्या हुआ, इसमें थ्री रोज होंगे वन कॉलम होंगे, तो क्या होगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करो, देखो ये मिलेगा minus x one plus x two, ये जीरो हो जाएगा। इसको इससे मल्टीप्लाई करो तो minus x two plus x three, ये जीरो हो जाएगा, तो minus x two plus x three, और इसको इससे मल्टीप्लाई करो तो हो जाएगा x one minus three x two plus two x three, ऐसे हो जाएगा, और इक्वल टू देखो ये जीरो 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 हो गया। अब देखो क्या होगा, पहले एलिमेंट को पहले से कंपेयर करो, ठीक है, दूसरे को दूसरे से कंपेयर करो, और तीसरे को तीसरे से कंपेयर करो, X one minus three X two plus two X three बराबर ज़ीरो। ठीक है, अब देखो, अब देखो मैंने बताया बेटा ये होमोजीनियस इक्वेशन है, इसमें थ्री वेरिएबल्स हैं, X one X two X three three variables हैं। ये इक्वेशन कैसा है बोलो, होमोजीनियस है। तो अब हमको बेटा देखना पड़ेगा कि यहाँ पर जो कोफिशिएंट से बनने वाला मैट्रिक्स है क्या है बोलो, माइनस वन, ये वन, ये ज़ीरो। एक्स वन वाला कितना ज़ीरो है, तो एक्स वन का कोफिशिएंट यहाँ पर ज़ीरो है तो ज़ीरो, एक्स टू का माइनस वन है, एक्स थ्री का वन है, एक्स वन का यहाँ वन है, यहाँ ये माइनस थ्री है और ये टू है। तो इसको देखना पड़ेगा इसकी पहले रैंक क्या है। मैंने बताया था पिछले वीडियो में भी बेटा, देख लो जा करके, ये सारे वीडियो बेटा एक ही playlist में है। और इस playlist का नाम क्या है, इस playlist का नाम बच्चों है complete C S I R net mathematical sciences by H D mathematics. क्या नाम है इस playlist का? Complete C S I R net mathematical sciences by H D mathematics. तो सारे वीडियो बेटा एक ही playlist में है, पिछला वीडियो जरूर देख लीजिए, मैंने बताया था आपको इक्वेशन को सॉल्व करने का, और उससे पहले मैंने रैंक को निकालना बताया था। बात समझे? चलिए अब देखो इसकी रैंक निकालनी होगी। रैंक कैसे निकालेंगे मैंने बताया था आपको, इसकी हमको बच्चों रैंक यहाँ पर निकालनी होगी सबसे पहले। और रैंक निकालने में मैंने आपको बताया था बेटा कि रैंक निकाल के मालूम चलेगा कितने लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन निकालने हैं। देखो ध्यान दो, पहले हम इसी का डिटर्मिनेंट निकालें, इसी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकालें, देखें क्या होगा। इससे एक्सपेंड करें तो क्या होगा, माइनस वन, ये हो जाएगा माइनस टू और प्लस हो जाएगा थ्री। फिर देखो ये माइनस वन होगा क्योंकि इसका साइन प्लस होता है, फिर ये माइनस होता है तो माइनस वन हो गया, दिस इंटू दिस जीरो और माइनस वन हो गया। अब देखो ये क्या हो गया, वन इंटू माइनस वन तो माइनस वन प्लस वन देखो जीरो आ गया। तो इसका मतलब थ्री क्रॉस थ्री का डिटर्मिनेंट जीरो है तो इसकी रैंक थ्री नहीं हो सकती। जब थ्री क्रॉस थ्री का डिटर्मिनेंट जीरो है तो इसकी रैंक थ्री नहीं हो सकती। अब हम टू क्रॉस टू का इसमें से लें, मान लो यही ले लें पहला ही, minus one one zero minus one, तो क्या हो जाएगा देखो ये हो जाएगा वन माइनस जीरो, देखो वन, देखो नॉन जीरो आ गया, टू क्रॉस टू का नॉन जीरो आ गया, मतलब इसकी जो रैंक है वो हमारी टू आ गई। ये बात यहाँ पर समझिए, रैंक टू आ गई तो n माइनस आर कितना हुआ, n का मतलब थ्री नंबर ऑफ वेरिएबल्स और r कितना है टू, मतलब रैंक तो वन आ गया, तो मतलब वन लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन इसका होगा। ये बात बेटा चेक कर लेना बहुत जरूरी होती है। थोड़ा शोर हो रहा था, एक बहुत बड़ा सा ट्रक यहाँ से निकल के गया है अभी, और उस ट्रक की वजह से बेटा शोर हो रहा था, गाड़ियाँ यहाँ निकलती रहती हैं। रोड हालांकि बहुत बड़ा तो नहीं है लेकिन फिर भी रोड यहाँ पर ठीक ठाक है। तो ये सब हट वगैरह बेटा बने हुए हैं, अच्छी लोकेशन यहाँ पर है। और यहाँ पर देखो कुछ लोग नीचे खड़े हैं, उनकी आवाज़ें आप सुन रहे होंगे, मोबाइल में बातें कर रहे हैं। बहुत अच्छी लोकेशन है बेटा। देखो यहाँ पर बादल बादल सब एक तरीके से धुआं धुआं आपको दिख रहा होगा हर तरफ। तो बादलों के बीच में बेटा बैठ करके आपकी पढ़ाई हो रही है। पढ़ाई में इंटरेस्ट लीजिए, लाइफ बहुत खूबसूरत है, नेचर बहुत सुंदर है, नेचर का एंजॉय करिए। पढ़ाई बेटा बहुत अच्छी है, उसमें दिमाग लगाइए, बाकी टेंशन पे इधर उधर ध्यान बिल्कुल मत दीजिए। देखिए बच्चों, ठीक है, तो आगे आते हैं बच्चों हम लोग। तो एन क्या है, नंबर ऑफ वेरिएबल्स, आर क्या है, रैंक टू, तो एन माइनस आर की वैल्यू वन आ गई, तो वन लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन इसका हमको मिलेगा। तो वन लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन जब देखो हमको बेटा यहाँ पर इसका मिलेगा, तो उसका तरीका देखो मैंने क्या बताया था आपको। देखो जैसे ये अपनी इक्वेशन है, अब इस इक्वेशन में आप क्या करेंगे, मान लीजिए एक्स वन को के मान लें, है ना, तो जैसे ये अपनी तीन इक्वेशन थी ना को यहाँ पर, अब इसमें जीरो नहीं मानेंगे। ऐसे मान लो अगर आप एक्स वन को जीरो मान लोगे तो एक्स टू भी जीरो हो जाएगा, और अगर एक्स टू जीरो हुआ तो एक्स थ्री भी यहाँ जीरो हो जाएगा, सब कुछ जीरो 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 हो जाएगा, और वो फिर आपका जो है वो है ना आइगन वेक्टर नहीं माना जाता है। सब कुछ जब जीरो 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 हो जाएगा तो वो आइगन वेक्टर नहीं माना जाता। आइगन वेक्टर मैंने क्या बताया था, एक्स, एक्स की वैल्यू निकालनी है, और एक्स के तीन कंपोनेंट हैं, X one, X two, X three, है ना। तो अब यहाँ पर हम किसी को जीरो नहीं मानेंगे, ध्यान रखना। हाँ, अब क्या होगा देखो, जैसे एक्स वन को मैंने के मान लिया, एक्स वन को के मान लिया, तो इस वाले रिलेशन से एक्स टू भी हमारा देखो के हो जाएगा, तो एक्स टू भी क्या हो जाएगा, के हो जाएगा, है ना। एक्स वन को के माना तो एक्स टू भी के हो गया, और जब हम एक्स टू की वैल्यू के यहाँ रखेंगे तो एक्स थ्री भी यहाँ से के हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो X one, X two, X three तीनों ही हमारे के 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 हो जाएंगे, किसी एक को मान के चलना पड़ता है। एक्स वन को के माना तो एक्स टू भी के हो गया, एक्स टू के था एक्स थ्री भी के हो गया। तो हमारा जो एक्स आइगन वेक्टर आया X one, X two, X three क्या आया, के, के और के। तो देखो ये के से डिवाइड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, वन वन वन। तो देखो ये बच्चों अपना वन लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन हो गया X one, X two, X three का, और यही अपना single eigen vector lambda equal to one के करस्पॉन्डिंग हो गया, है ना, क्योंकि एन माइनस आर की जो वैल्यू है वो वन आई थी, तो एक ही आंसर होगा, और ये वन लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन देखो बेटा यहाँ पर हो गया के के के, और यही हमारा आइगन वेक्टर हो गया इस पूरे matrix का के के के। तो यही हमारे क्वेश्चन का क्या हो गया बच्चों, आंसर हो गया। तो इसलिए मैंने सोचा आपको ये क्वेश्चन करा दी जाए थ्री क्रॉस थ्री के, जैसे थ्री क्रॉस थ्री के क्वेश्चन करने की बेटा अपनी प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। तो थ्री क्रॉस थ्री के बेटा क्वेश्चन, उसका आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर निकालने की प्रैक्टिस हम लोग को थोड़ी करनी पड़ती है कई बार, और वो जरूरी भी है बेटा हमें क्वेश्चन को करना। टू क्रॉस टू में ये सब एन और आर नहीं देखना पड़ता, टू क्रॉस टू में हम लोग डायरेक्ट कर देते थे, ठीक है। और थ्री क्रॉस थ्री में बेटा ये थोड़ा हमको यहाँ पर एन और आर देख करके क्वेश्चन को करना पड़ता है।
ठीक है। अच्छा, ये सब हम लोग पढ़ क्यों रहे हैं? क्योंकि हम लोग अभी सिस्टम ऑफ इक्वेशन में matrix मेथड जो है बेटा पढ़ने वाले हैं। सिस्टम ऑफ इक्वेशन हम लोग बेटा पढ़ेंगे, तो सिस्टम ऑफ इक्वेशन में बेटा हम लोग matrix मेथड पढ़ेंगे। तो matrix मेथड के लिए ये सब चीज़ें बेसिक हमको आनी चाहिए, है ना। ठीक है बच्चों, आप नेचर का आनंद लीजिए। मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ, वीडियो बना रहा हूँ, टेंशन मत लीजिएगा। नीचे आपको कुछ लोग दिख रहे होंगे, चहल पहल है, लेकिन बहुत हालांकि कम है, बहुत ज़्यादा लोग यहाँ नहीं आते हैं। हम जैसे कुछ घुमक्कड़ी लोग यहाँ पर आते हैं जो घूमने में बहुत विश्वास करते हैं। ठीक है। अच्छा, अब देखो बच्चों, एक बात और यहाँ पर ज़रा समझो, जैसे जो हमारी होमोजीनियस इक्वेशन होती हैं, है ना, होमोजीनियस इक्वेशन, मान लो मैंने कहा कि A one X plus B one Y plus C one Z बराबर जीरो, क्योंकि यहाँ पर हमें आइगन वेक्टर निकालने के लिए X one X two X three में होमोजीनियस इक्वेशन ही मेरे सामने आती हैं, है ना। जब हम आइगन वेक्टर निकालते हैं तो X one X two X three में तो तीन इक्वेशन लास्ट में मिलती है, तीनों होमोजीनियस होती हैं। तो जैसे इसमें मैं कुछ बातें आपको बता दूं कि जैसे हमारे पास मान लो ये तीन होमोजीनियस इक्वेशन है, ठीक है, ये तीन होमोजीनियस इक्वेशन मान लो अपने पास हैं। अच्छा, अब ये होमोजीनियस क्यों है? क्योंकि यहाँ पर वो कांस्टेंट टर्म जीरो है, खाली x है, खाली y है, खाली z है, तीनों में ही कांस्टेंट टर्म जीरो। हाँ, ऐसा हो सकता है एक में z ना हो, क्योंकि सी वन जीरो हो सकता है या बी टू जीरो हो सकता है, हो सकता है खाली इसमें एक्स वाई ही हो, या इसमें खाली एक्स और जेड ही हो, या इसमें खाली वाई और जेड हो, ऐसा हो सकता है, कोफिशिएंट जीरो हो सकते हैं किसी के। तो लेकिन फिर भी ये होमोजीनियस इक्वेशन ही कही जाएगी, ये होमोजीनियस इक्वेशन का सिस्टम हो गया क्योंकि इसमें कांस्टेंट टर्म जीरो है। अब होमोजीनियस इक्वेशन में थोड़ा सा ध्यान रखो यहाँ पर कि जैसे एक्स वाई जेड की वैल्यूज जो हम निकालेंगे तो इसमें वही चीज़ है कि जो कोफिशिएंट से matrix बनता है A one B one C one, है ना, इनके कोफिशिएंट से जो यहाँ पर matrix बनता है, ठीक है, इस matrix की रैंक देखनी पड़ती है, है ना, रैंक देखनी पड़ती है इसकी। जैसे इसकी रैंक अगर आर है और एन है ना, इसकी रैंक कुछ भी हो सकती है, इसकी रैंक जो है वो कुछ भी हो सकती है यहाँ पर, ठीक है। तो जैसे कि मान लीजिए अगर इसकी रैंक आर हो गई और एन क्या है, नंबर ऑफ वेरिएबल्स है, है ना, जैसे यहाँ पर एन तो थ्री ही होगा क्योंकि नंबर ऑफ वेरिएबल तीन है। अब इसकी रैंक कुछ भी हो सकती है। अगर मान लो इसकी रैंक थ्री आ गई, मान लो लेट लेट मान लो इसकी रैंक थ्री आ गई, थ्री कब आएगी, जब इसी का डिटर्मिनेंट नॉन जीरो होगा। जब डिटर्मिनेंट नॉन जीरो होगा तो रैंक क्या हो जाएगी, थ्री। अगर इसका डिटर्मिनेंट जीरो होगा तो टू क्रॉस टू वाले देखेंगे, अगर टू क्रॉस टू में एक नॉन जीरो हो गया तो रैंक टू आ जाएगी।
ठीक है, तो मान लो इसकी रैंक थ्री आ गई और यहाँ पर एन तो थ्री है कि वेरिएबल थ्री है, तो यहाँ पर एन माइनस आर मतलब जीरो हो जाएगा, तो मतलब इसका कोई भी सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा उस केस में। लेकिन ध्यान रखना x बराबर जीरो, y बराबर जीरो और z बराबर जीरो, ये सोल्यूशन हमेशा ही एग्जिस्ट करता है। इसको हम कहते हैं जीरो सोल्यूशन, या इसी को हम ट्राइवियल सोल्यूशन भी कहते हैं। ट्राइवियल, ट्राइवियल का मतलब होता है वेरी इजी, ऐसा सोल्यूशन जो देखने से ही निकल आया। देखो x वाई जेड को जीरो जीरो रखोगे, तीनों इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाएंगे। x को जीरो, y को जीरो, z को जीरो रखोगे, तीनों इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाएंगे। तो ये सोल्यूशन तो हमेशा एग्जिस्ट करेगा। मतलब जीरो क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि कोई भी नॉन जीरो सोल्यूशन नहीं होगा। ये तो जीरो सोल्यूशन है, ये तो हमेशा होना ही होना है इसमें, है ना। ये तो जीरो सोल्यूशन है और ये जीरो सोल्यूशन तो हमेशा होना ही होना है, चाहे यहाँ से रिजल्ट आपका कुछ भी आ जाए, चाहे एन और आर कुछ भी हो जाएं, चाहे एन और आर कुछ भी हो जाए, ये zero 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 solution, जिसको ट्राइवियल सोल्यूशन कहते हैं, ये तो हमेशा आना ही आना है इसका। ठीक है, अच्छा अब दूसरी बात जरा समझो यहाँ पर ध्यान से। अगर मान लो एन थ्री है, एन तो थ्री है क्योंकि थ्री वेरिएबल है, हाँ एन की वैल्यू तब चेंज होगी जब हम वेरिएबल ज़्यादा कम कर दें, और आर की वैल्यू मान लो टू है, लेट मान लिया आर की वैल्यू टू है, मान लो इसकी रैंक टू आती है, मान लो इस matrix की रैंक जो है वो टू आती है, तो अब एन माइनस आर क्या होगा, अब एन माइनस आर की वैल्यू वन होगी, तो मतलब हमें वन लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन मिलेगा, हमें केवल एक लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन मिलेगा इन तीनों इक्वेशन का। ठीक है, तो वो लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन कैसे मिलेगा हमको, तो तरीका मैंने बताया था आपको। क्या तरीका बताया था कि मान लो हम x को k मान लें, कोई भी दो इक्वेशन ले लें, फर्स्ट एंड सेकेंड ले लें, फर्स्ट एंड सेकेंड ले लें और x को k मान लें। x को k मान करके यहाँ से हम y एंड z निकाल लें, तो x y z की वैल्यूज हो जाएंगी। अब ये जो x y z की वैल्यूज मिली हैं ये थर्ड में रखें, थर्ड सेटिस्फाई होना चाहिए। अगर थर्ड सेटिस्फाई नहीं हुआ तो मतलब कोई सोल्यूशन नहीं होगा, तो मतलब फिर ये वाला केस बन जाएगा, वो वहां पर अपने आप ही ये वाला केस बन जाएगा, नो सोल्यूशन। क्योंकि यहाँ पर देखो लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन कोई भी नहीं आ रहा था इस वाले केस में। हाँ ये सोल्यूशन तो हमेशा आ ही रहा था, ये सोल्यूशन तो हमेशा आएगा ही। तो अगर थर्ड सेटिस्फाई हो जाएगा तो फिर x की वैल्यू, y की वैल्यू, z की वैल्यू आपको मिल जाएंगी, तीन वैल्यू आपको मिल जाएंगी और यही अपना अकेला लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन हो जाएगा अगर थर्ड सेटिस्फाई हो गया तो, क्योंकि एक ही लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन यहाँ हमको चाहिए, क्योंकि n माइनस आर की वैल्यू क्या है बच्चों, वन है, बस समझे ना। तो एक ही लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन हमको यहाँ पर चाहिए है।
बात समझे? तो एक्स वाई जेड की वैल्यू मिल जाएगी अगर थर्ड सेटिस्फाई हुआ तो। अच्छा, अब दूसरा केस, अगर थर्ड सेटिस्फाई ना हो तो इसका मतलब आपको नो सोल्यूशन मिलेगा। नो सोल्यूशन का मतलब ये हुआ कि नो एक्स वाई जेड, यहाँ से मतलब यहाँ से कोई एक्स वाई जेड आपको नहीं मिलेंगे। लेकिन हाँ, ये एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू जीरो, जेड की वैल्यू जीरो, ये तो हमेशा ही मिलेंगे। जीरो सोल्यूशन तो हमेशा ही मिलेगा, इसी को हम ट्राइवियल सोल्यूशन कहते हैं। और यहाँ से जो सोल्यूशन मिलता है वो होता है नॉन ट्राइवियल सोल्यूशन। यहाँ से जो सोल्यूशन मिलता है वो होता है नॉन ट्राइवियल सोल्यूशन या नॉन जीरो सोल्यूशन यहाँ से मिलता है। समझो ध्यान से, नॉन ट्राइवियल सोल्यूशन या नॉन जीरो सोल्यूशन यहाँ से हमको मिलता है इस वाले केस में, ठीक है, इस वाले केस में। और ये के के टर्म में होता है। के क्या है? रियल नंबर, तो ये इनफाइनाइट सोल्यूशन माना जाता है। भाई मान लो मैंने कहा एक्स के आ गया मान लो, और मैंने कहा मान लो वाई टू के आ गया, और मैंने कहा वाई मान लो जेड हमारा माइनस के आ गया मान लो, तो जो X Y Z in terms of K आया है ये क्या है? ये इनफाइनाइट सोल्यूशन है, क्योंकि के की वैल्यू हम बदल सकते हैं, के तो रियल नंबर है। के क्या है? रियल नंबर है। भाई के को वन ले लो, टू ले लो, थ्री ले लो, कुछ भी ले लो, तो ये जो के के टर्म में आता है ये हमारा एक्चुअली इनफाइनाइट सोल्यूशन होता है। इसी को हम इनफाइनाइट सोल्यूशन या नॉन जीरो सोल्यूशन या नॉन ट्राइवियल सोल्यूशन भी कहते हैं, जब ऐसे वैल्यूज मिल जाए, मतलब जब थर्ड वाला इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए। अच्छा, अब एक केस देखो ऐसा बनता जो कि हमें एक अपने क्वेश्चन में आया था कि मान लो एन की वैल्यू तो थ्री है और मान लो आर की वैल्यू वन हो जाए, मान लो उसकी रैंक वन आ जाए, जो अपना एक कोफिशिएंट वाला matrix था, ये वाला कोफिशिएंट वाला matrix, मान लो इसकी रैंक वन हो जाए, तो ऐसे केस में एन माइनस आर क्या होगा? टू होगा। तो हमको टू लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन मिलते हैं। टू लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन मिलते हैं, वो कैसे निकाले जाते हैं? फिर मैंने बताया था उसको निकालने का तरीका ये होता है कि जैसे आप z को ज़ीरो मान लीजिए एक बार और एक्स वाई को निकाल लीजिए, ये मैंने तरीका बताया था आपको। या और एक बार z को ज़ीरो मान लो और एक्स वाई को निकाल लो, वो एक सोल्यूशन हो जाएगा। अगली बार में क्या करोगे, y को ज़ीरो मान लो, एक्स जेड को निकाल लो, वो सोल्यूशन हो जाएगा अपने आप ही। ऐसा केस मैंने आपको देखो बताया था पिछले वाले क्वेश्चन में। पिछले वाले क्वेश्चन में मैंने आपको ऐसा केस एक बताया था जिसमें कि इस टाइप का क्वेश्चन आया था। मैंने आपको लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन दो निकाल के वहाँ पर समझाए थे। ठीक है बच्चों, तो ये बात यहाँ पर इंपॉर्टेंट ध्यान रखना जब भी होमोजीनियस इक्वेशन आएगा। ऐसा केस बेटा बताया था मैंने आपको, वेक्टर पिछला वाला वीडियो देखो, उसमें लैम्डा इक्वल टू क्या था, माइनस थ्री करके कुछ था, और उसमें जो अपना आइगन वेक्टर बना था वो दो लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन आए थे। पुराना वाला वीडियो जरूर देख लीजिए बेटा, पुराने वाले वीडियो में मैंने ये बात आपको डिटेल से समझाई थी, है ना। तो ये बात यहाँ पर ध्यान रखना, ये जनरल थ्योरी है, होमोजीनियस इक्वेशन के लिए जनरल थ्योरी होती है, इस बात को जरा समझो यहाँ पर, बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक है बच्चों, तो फिर से बेटा अच्छी लोकेशन जो आप देख रहे हैं, ठीक है, ये पढ़ाई का मेरा टेबल रखा हुआ है, ये मैंने पेजेस जो आपको पढ़ाए हैं सब यहाँ पर रखे हुए हैं, ठीक है। और ये आपकी बढ़िया बढ़िया लोकेशन है बेटा, और मैं ये कोई यहाँ पर ऐसे बैठा हुआ हूँ और आपको पढ़ा रहा हूँ। बच्चे अंदर मस्त होके मोबाइल पे खेल रहे हैं, घूम घाम के आए हैं, मोबाइल खेल रहे हैं, मोमोज़ वोमोज़ खा के आए हैं सब, बढ़िया मैगी मोमोज़ यहाँ सब मिलता है, खा के आए हैं। कुछ गाड़ियाँ देखो नीचे आपको दिख रही होंगी। लोकेशन खैर बेटा यहाँ की बहुत मस्त है, जिसका मुझे पूरा मज़ा आ रहा है। ठीक है बच्चों, तो अगले वीडियो में फिर हम लोग मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।